नमस्कार, sadhna News के खास कार्यक्रम Cross Fire में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रदेश युवक कांग्रेस के अध्यक्ष कुणाल चौधरी जी से। कुणाल जी, ये बताइए कि चुनाव नजदीक हैं, युवक कांग्रेस किस तरह से कांग्रेस को सपोर्ट कर रही है?
देखिए, युवक कांग्रेस का जो हमने एक कार्यक्रम दिया है कि बूथ जिताओ सरकार बनाओ को एक नारे के साथ हमने काम किया है। इसमें मध्य प्रदेश में जो तिरपन हजार से ज़्यादा बूथ है, हर बूथ पे यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ता सक्रिय हैं और सक्रियता के साथ काम कर रहे हैं। पिछले एक महीने से हम लोगों का काम चल रहा था कि किस हिसाब से हम वोटरों को बढ़ाएं, जिन वोटरों को जो कांग्रेस पार्टी के कुछ वोटर नए बने हैं उन लोगों को 18 से 25 साल के वोटर जो जुड़े नहीं थे उनको जुड़ाने का काम किया। फिर कई जगहों पे हमने बूथ बूथ स्तर पे काम करके यूथ कांग्रेस पूरी ताकत से बूथ पे काम करी और बूथ पे फिर जो मुद्दे हैं, जिन मुद्दों को लेके जाना चाहिए उन मुद्दों को लेके बूथ पे कार्यकर्ता हमारे जा रहे हैं, हर जगह अपनी छोटी-छोटी नुक्कड़ सभाओं के माध्यम से काम कर रहे हैं और छोटे-छोटे बूथ स्तर पे यूथ कांग्रेस ने कार्यक्रम करा है और एक बूथ जिताओ और सरकार बनाओ की नीति पे हम काम कर रहे हैं।
कहा यह जाता है कि एक तरफ युवक कांग्रेस है, दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का युवा संगठन है भारतीय जनता युवा मोर्चा। जब इन दोनों की तुलना होती है तो ये सामने आता है कि वो एक अनुशासित संगठन है और आपका जो संगठन है वो ऐसा लगता है जैसे अराजकता का माहौल है, भीड़ हो रही है, लाठियां चल रही हैं, बल्लम चल रहे हैं, गोलियां चल रही हैं। क्या ये आप अंतर पाते हैं?
नहीं, ये जो बात है आपकी, मैं पूरी तरीके से आज की तारीख में उलट स्थितियां हैं। भीड़ यूथ कांग्रेस में रहती है, तय बात है। भीड़ उन लोगों के पास नहीं है क्योंकि उनके संगठन में इतने युवा लोग जुड़े नहीं है। युवा जहां ज्यादा होंगे वहां भीड़ होगी। पर जो बात लाठी बल्लम और इसकी बात है तो मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अभी खजुराहो एयरपोर्ट पर युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने कितनी लड़ाई लड़ी। अभी वहां पे बड़नगर में एक लड़की के साथ रेप केस में युवा मोर्चा का साथी पकड़ाया इनका। कई जगहों पे यु, युवा मोर्चा के लोग आजकल अराजकता का माहौल फैला रहे हैं और यूथ कांग्रेस में तो पूरी तरीके से कोई भी असामाजिक तत्व या असामाजिक उसका वो है वो यूथ कांग्रेस में रह ही नहीं सकता। अभी हमारे यहाँ एक इलेक्शन सिस्टम हुआ है जिसके अंतर्गत कोई भी आपराधिक सदस्य का व्यक्ति जिसके ऊपर केस दर्ज है वो चुनाव ही नहीं लड़ सकता। तो यूथ कांग्रेस से पूरी तरीके से सफाया कर दिया है। कोई भी अगर होता है जो लड़ना भी चाहता है, अगर उस पर आपराधिक केस दर्ज है तो कई लोग हमारे कटनी में लोग चुनाव नहीं लड़ पाए, हमारे भोपाल में कई लोग चुनाव नहीं लड़ पाए, जिन लोगों ने तो राहुल जी के आने के बाद यूथ कांग्रेस पूरी तरीके से बिल्कुल अपराधिकों से मुक्त।
पर जब चुनाव हुए, आप जिस समय चुने जा रहे थे तो पीसीसी के बाहर ही लात घूसे बेल्ट सब चल रहे थे।
देखिए, यूथ कांग्रेस में इतना बड़ा एक महाकुंभ हुआ, मध्य प्रदेश में 230 विधानसभाओं में शांतिपूर्वक तरीके से चुनाव हुए।
पर इतने बड़े महाकुंभ को देख के जो विपक्षी पार्टियां घबरा गई कि इस प्रकार का इतना बड़ा जो कार्यक्रम हुआ है ये किस प्रकार से हो रहा है, तो उसमें कहीं ना कहीं माहौल बिगाड़ने के लिए कुछ लोग जो सपोर्टर के रूप में जो असामाजिक तत्व आ जाते हैं उन लोगों ने माहौल बिगाड़ने की कोशिश करी और कहीं भी फिर भी उसके बाद कोई फर्क नहीं पड़ा। और भोपाल में भी अच्छे तरीके से चुनाव हुए और मध्य प्रदेश की 230 विधानसभाओं में बहुत बढ़िया तरीके से चुनाव हुआ। साहब,
अनुशासन आपके यहाँ कितना है?
अनुशासन पूरी तरीके से अनुशासित पार्टी है, अनुशासन के इसमें काम हो रहा है। आज की तारीख में अनुशासन हम लोगों ने अभी बड़ी बड़ी ट्रेनिंग करवाई पूरे मध्य प्रदेश में, जहां पे भी हम लोगों के कार्यक्रम हो रहे हैं व्यक्तिगत रूप से आप कहीं भी इस तरह की, पहले एक तंत्र अलग था, आज भीड़ के साथ अनुशासन यूथ कांग्रेस में इतना अच्छा हो चुका है और पूरी तरीके से अनुशासित होकर कार्यकर्ता काम कर रहा है।
जिस समय आपने पदभार संभाला और जो मंच बनाया गया उसमें मतलब आप ही के खड़े होने की जगह नहीं थी, बाकी सब लोग चढ़े हुए थे।
नहीं, ये एक अलग सिस्टम था, वो युवा शंखनाद था सत्ता परिवर्तन के लिए, वो एक कोई पदभार ग्रहण का कार्यक्रम नहीं था, कहीं कुछ बात नहीं थी। और यूथ कांग्रेस के साथियों का एक ये रहता है कि जितने लोग साथी आएंगे, बाहर से हजारों लोग आए थे, कहीं कोई उनकी ये चाह नहीं थी, उनकी ये चाह थी कि सरकार को कैसे उखाड़ फेंकने का। तो जो यूथ कांग्रेस के साथी थे उस मंच पे हमारे युवा साथी थे, उन लोगों को सबको हमने बुलाया था। तो वो एक कार्यक्रम एक अलग तरीके का था, उसमें एक मोब का कार्यक्रम था, तो हर तरीके के चीजों को, क्योंकि यूथ कांग्रेस जब आप हमारे ट्रेनिंग कैंप में आते तो देखते कि कितने अनुशासित होके चार दिन युवा कांग्रेस के साथी एक ही टेबल पे बैठे रहे, उसमें करीब हजार लोग थे, तो हजारों लोगों ने, हजार लोगों ने कितने शांतिपूर्वक तरीके से, तो अलग-अलग कार्यक्रमों का अलग-अलग मोड होता है। जहां पे एग्रेसिव होने की जरूरत पड़ती है वहां यूथ कांग्रेस एग्रेसिवनेस के साथ भी काम करती है, जहां अनुशासित होने की जरूरत पड़ती है वहां अनुशासन के साथ भी काम करती है। तो अलग-अलग चीजों का अलग-अलग जगह पे अपना महत्व अलग।
पर सत्ता के खिलाफ अगर शंखनाद हो रहा है, बीजेपी के खिलाफ शंखनाद हो रहा है, तो उस मंच पे तो आप या पदाधिकारी काफी थे, पूरी भीड़ आ जाएगी, किसी की जेब कट गई, किसी का कुर्ता फट गया,
नहीं, भीड़ नहीं थी। देखिए, जेब काटने वाले जेब कतरे तो अलग आते हैं। ये एक यहाँ पे एक मध्य प्रदेश में जो का, कानून व्यवस्था इतनी बुरी हो चुकी है कि हर रैली में कहीं चले जाएं वहाँ जेब कतरे आ जाएंगे।
आपका तो गला बैठ गया।
नारे लगा के एक युवाओं का जोश, आप एक जोशीला जो चीज देखते उस दिन इतना जोश युवाओं में था, मतलब आप व्यक्तिगत तौर पे कहीं कोई किसी को गाड़ी नहीं दी गई थी, कहीं कुछ नहीं, अपने आप जो लोग आए थे तो एक नारों में और इस चीजों में तो ये युवाओं का तो गला बैठने का एक खुशी होती है, एक चीजें होती है, और पहली बार का कार्यक्रम था तो कहीं कोई उसमें ऐसी स्थिति नहीं है।
ये जोश जो है वो फील्ड में कितना पहुंच गया है और कितना कन्वर्ट हो पाएगा वो?
देखिए, पूरी तरीके से फील्ड में यूथ कांग्रेस पहुंच चुकी है। यूथ कांग्रेस ने उस कार्यक्रम के बाद बूथ बूथ स्तर पर करीब करीब मैंने अभी 50 विधानसभाओं का अलग से और भी दौरा किया, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने कार्यक्रम भी किए, बड़े बड़े प्रोग्राम्स भी किए। इसके अलावा भी बूथ बूथ पे मध्य प्रदेश के तिरपन हजार बूथों पे यूथ कांग्रेस आज की तारीख में पहुंच चुकी है। और इतना बड़ा डिफरेंस इनको देखी कि वहां पे हर जो लड़ाई लड़ने के लिए हमारा यूथ कांग्रेस का साथी तैयार है। अब वो किसी भी स्तर की लड़ाई होगी, क्योंकि पिछली बार जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने गलत वोट डलवा के, इसका एक उदाहरण आपको धार के मामले से देखने को मिला होगा, जिसके ऊपर हाईकोर्ट ने भी मोहर लगा दी, सुप्रीम कोर्ट ने भी मोहर लगा दी। तो ये मोहर जब लग चुकी है, इतने बड़े मतलब दल मतलब धांधलियां इन्होंने मध्य प्रदेश के चुनावों में करी थी, तो इस बार यूथ कांग्रेस पूरी ताकत के साथ और मुस्तैदी के साथ बूथ पर तैयार रहेगी, कहीं भी ये इस प्रकार का माहौल नहीं कर।
कितनी ऐसी सीटें जहां आपको लगता है कि धांधली हो सकती है?
देखिए, पिछली बार करीब करीब 50 से ऊपर सीटों पे इस प्रकार की धांधलियां हुई थी। कई वोटों पे, कई जगहों पे इनके बड़े बड़े मंत्री जो हार चुके थे चुनाव, भले ही दमोह की बात करूं वहां पे बहुत छोटा सा मार्जिन था, भले ही दिमनी की बात करूं मुरैना के पास, भले ही आप मंदसौर में वहां पे बात करें, मंदसौर के अंदर 1600 वोट से, यहाँ पे मध्य के अंदर भी बड़ा ये हुआ, वहाँ पे धार के अंदर ये स्थितियाँ हुई, दिमनी के अंदर, मुरैना के अंदर ये स्थितियाँ हुई, विजयपुर, मतलब कई जगहों पे जो स्थिति रही उन स्थितियों में पिछली बार 50 से ऊपर सीटें रही। अब इस बार हमने पूरा तय किया है कि 230 विधानसभाओं में पूरी ताकत से यूथ कांग्रेस हर बूथ पर तैयार रहेगी। अगर जिस स्थिति से ये करेंगे उससे ज़्यादा स्थितियों से यूथ कांग्रेस वहाँ तैयार है।
ऐसे कितने कार्यकर्ता आपने प्रत्येक बूथ पर लगाए हैं?
देखिए, प्रत्येक बूथ पे हम लोगों ने कोशिश करी है कि 10 से ऊपर के कार्यकर्ता हमारे लगे, पर कई बूथों पे हमारे 5 कार्यकर्ता भी हैं, कई 25 भी कार्यकर्ता। हम लोगों ने जो मेंबरशिप करी थी वो पूरे मध्य प्रदेश में बूथों पे करी थी, उसके माध्यम से हम हर बूथ पे गए कि मैंने भी मध्य प्रदेश की 230 विधानसभाओं का जो देखा, रूपरेखा देखी, समझी, वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ, वहाँ की किस प्रकार की परिस्थितियाँ, तो उन परिस्थितियों के मुताबिक वहाँ पे कार्यकर्ताओं को लगाया गया है और पूरी ताकत से हमारे कार्यकर्ता बूथ स्तर पर लगे हुए। आपको कोई हमारे बहुत ज़्यादा कार्यकर्ता या पीसीसी में नहीं दिखेंगे, अपने अपने क्षेत्रों में अपना अपना काम कर रहे हैं और पूरी मजबूती के साथ अपना काम कर रहे हैं।
राहुल गांधी जी की विचारधारा के चलते आप इस पद तक पहुंच गए।
बिल्कुल।
अब सवाल ये उठता है कि उनकी जो विचारधारा है वो ये है कि जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उनमें भी आप जैसे लोग पहुंचे, तो क्या आपको टिकट मिल रहा है?
बिल्कुल। राहुल जी के नेतृत्व में हम लोग इस पद पे पहुंचे। आज इस पद की भी एक अपने आप में गरिमा है। इस पद के माध्यम से मुझे भी कई जगहों पर प्रचार करने का भी दायित्व है कि मैं मध्य प्रदेश को भी संभालूं। तो दोनों चीज़ों पर विचार चल रहा है कि क्या दायित्व किसको दिया जाए और किन चीज़ों के लिए, किन परिस्थितियों के लिए क्या। तो ये निर्णय क्या हाई कमान के ऊपर है। मेरा भी तैयारी तो मेरी भी है, पर हाई कमान को इसके ऊपर निर्णय लेना है कि मेरी उपयोगिता ज़्यादा कहाँ पे है। मैं पूरी तरीके से कह चुका हूँ कि जहाँ मेरी उपयोगिता लगती है, अगर चुनाव लड़ने में मेरी उपयोगिता लगती है तो वहाँ के लिए भी मैं तैयार हूँ। अगर मेरी उपयोगिता प्रदेश में प्रचार में लगती है तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा ओबीसी का वोट बैंक भी पूरे मध्य प्रदेश में, उसके ऊपर भी ध्यान देने के लिए मैं पूरी तरीके से लगा हुआ हूँ। फिर युवाओं का, क्योंकि अभी जो मध्य प्रदेश में एक इतना ज़्यादा वोट बैंक बढ़ा है, करीब एक वन पॉइंट जीरो फोर करोड़ का वोट बैंक पूरे मध्य प्रदेश में बढ़ा है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा युवा है, तो युवाओं को रिझाने के लिए और युवाओं के लिए हम लोग कार्य कर रहे हैं। तो दोनों चीज़ों के लिए हम लोग तैयार हैं। तो वो मंशा और पार्टी को, क्योंकि हमारा एक ही क्राइटेरिया है कि किस प्रकार से हम इस बार सत्ता में आए और पूरी मजबूती के साथ जीते। पर मैं आपको विश्वास भी दिलाना चाहूँगा कि यूथ कांग्रेस के ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को इस बार टिकट मिलेगा।
पर यूथ कांग्रेस तब क्या कर लेगी जब अगर मौजूदा विधायक के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होगा, उसका विरोध होगा क्षेत्र में, उसने पाँच साल काम नहीं किया है और वो फिर दोबारा टिकट मांग रहा है।
ये ज़्यादा स्थितियाँ कई जगह हैं, पर उन स्थितियों में भी जो पिछली बार जो विरोध हो रहा उनको भी शांत करने की हमने, हम लोगों का एक ही मुख्य ध्येय है किस प्रकार से हम सरकार में कांग्रेस पार्टी को लाएं। यूथ कांग्रेस ने हर कार्यकर्ता ने एक चीज मान ली है, माननीय राहुल जी ने हम लोगों को ये बताया, मैंने भी सारे कार्यकर्ताओं से बात करी कि सीधा एक सिद्धांत है कि हमारे 230 सीटें हम लोगों ने मान चुके हैं कि हमारी डिक्लेयर हो चुकी है। हर सीट पर जो लड़ रहा है वो है हाथ का पंजा, हमारा व्यक्ति लड़ रहा है, कहीं प्रत्याशी की बात नहीं, सिर्फ हाथ के पंजे के माध्यम से हम चुनाव लड़ रहे हैं। और जो मुद्दे पिछली बार जो इन लोगों ने झूठे वादे भारतीय मतलब जनता पार्टी ने पूरे प्रदेश में करे थे,
आपने कहा कि आप पार्टी के लिए काम कर रहे हैं, प्रत्याशी के लिए काम कर रहे हैं। आपकी स्थिति ये है कि आप हस्तिनापुर से बंधे हुए भीष्म की तरह हैं, पर उस धृतराष्ट्र का क्या करेंगे जो जनता विरोध कर रही है जिसका?
जिसका विरोध अगर जनता कर रही है तो उसे 100% टिकट नहीं मिलेगा। माननीय राहुल जी के फार्मूले के अनुसार अभी आपने कर्नाटक में देखा होगा कि किस प्रकार से जितने अच्छे टिकट बचे और कांग्रेस की सरकार आज की तारीख में कर्नाटक में बनी। छत्तीसगढ़ की भी जब आप लिस्ट उठा के देखेंगे कि तय तौर पे आपको इतने अच्छे नतीजे देखने को मिले और इतने अच्छे नाम, क्योंकि मेरी व्यक्तिगत रूप से छत्तीसगढ़ में भी कई मेरे दोस्त हैं, युवा साथियों से मैंने बात करी तो हर व्यक्ति खुश है कि जितने भी टिकट डिक्लेयर हुए वहां पे एक पंचायत के सचिव तक को टिकट दिया गया है, जिसको तो एक अलग फार्मूले के साथ टिकट दिए जा रहा है। आप निश्चिंत ये मानिए कि टिकट बहुत अच्छे होंगे और ज्यादा से ज्यादा अच्छे लोगों को और जीतने वाले लोगों को टिकट दिया जाएगा। उसमें ये तय नहीं है कि पूरे विधायकों को, जिसका काम एक रिपोर्ट कार्ड बना हुआ है, जिसको काम सही नहीं है उसको कटेंगे, इसमें कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
पर यह भी कहा जा रहा है कांग्रेस में वही घिसे पिटे चेहरे चल रहे हैं, बुजुर्ग लोगों को ही मौका दिया जा रहा है, जो आप जैसे युवा हैं वो तो अभी भी हाशिए पर हैं।
नहीं, कहीं कोई युवाओं की हाशिए की बात नहीं। इस बार अब जब आप लिस्ट आके देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को आज तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा युवाओं को जो टिकट मिलेगी तो वो कांग्रेस पार्टी में इस बार मिलेगी, क्योंकि माननीय राहुल जी के जब से राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बने तब से जो स्थितियाँ अलग हुई है, जो सुधरी है, तो युवाओं को बहुत ज़्यादा मौका देने की बात इस बार चल रही है।
गुटबाजी कितनी है कांग्रेस में?
गुटबाजी आज की तारीख में पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है। आज पूरे मध्य प्रदेश में आप पिछले छः महीने से कैंपेन देख रहे होंगे जिसमें हर जगह हर नेता साथ में जा रहे हैं। भले ही आप यहाँ के नसरुल्लागंज की रैली की बात करें या जितनी भी सभाएं अभी मध्य प्रदेश में हुई, भले ही शहडोल में हुई हो, भले ही आपकी सागर में हुई थी, जब चुनाव अभियान समिति की भी सभाएं रायसेन में भी थी, होशंगाबाद भी थी, सब जगह मैं मध्य प्रदेश में मौजूद था। सारे नेता एक होके, क्योंकि सभी का इस बार एक ध्येय है कि पूरी ताकत से काम करेंगे और मजबूती के साथ, तो मुझे कहीं गुटबाजी की स्थिति कांग्रेस पार्टी में तो नहीं दिखती।
दिग्विजय सिंह जी कह रहे हैं वो तो डूबता हुआ सूरज हैं और उगते हुए सूरज ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं।
नहीं, माननीय सिंधिया जी हमारे युवा चेहरे हैं, युवा नेतृत्व के रूप में उन्हें युवा लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, तो उसमें कहीं कोई बात नहीं। माननीय सिंधिया जी का भी अपना एक रोल है, प्रचार कैंपेन के वो अध्यक्ष हैं तो उनका एक अपना रोल है। वरिष्ठ हमारे दिग्विजय सिंह जी की उनकी जो बात है वो अपने आप में विलक्षण प्रतिभा के धनी, और उनके माध्यम से, क्योंकि दो चीज़ें हैं, युवाओं में जोश होता है, और हमारे जो वरिष्ठों के मार्गदर्शन के अनुसार ही काम कर, करा जाता है। तो वरिष्ठों के मार्गदर्शन में युवा काम करेंगे, ये तय है इस बात।
पर ऐसा तो नहीं कहीं दिग्विजय सिंह जी ने कन्नी काट ली हो पूरे अभियान से।
नहीं नहीं नहीं, दिग्विजय सिंह जी हर जगह पूरी मुस्तैदी के साथ पूरे चुनाव अभियान की हर मीटिंग में दिग्विजय सिंह जी, माननीय दिग्विजय सिंह जी रहे। और दिग्विजय सिंह जी ने हर बार जिस प्रकार से चुनौती शिवराज सिंह चौहान को दी है कि वो आके डायरेक्ट बहस करे।
पर जिस तरीके से आपकी चुनाव समिति जो स्क्रीनिंग कमेटी है उसकी बैठक हुई तो उसमें तो उन्होंने विरोध कर दिया। उन्होंने कहा कि साहब जो नीचे से नाम आए हैं मंडल स्तर से, ब्लॉक स्तर से, वो नाम नहीं है वहाँ स्क्रीनिंग कमेटी में, नए नाम।
नहीं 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 नहीं, वो पीसी की बात थी, वो प्रदेश इलेक्शन कमेटी की कहीं बात होगी। इसके अलावा स्क्रीनिंग में सारे नाम हैं और पूरे हर तरीके से पूरा जिस प्रकार से एक अलग अलग सेटअप कांग्रेस में चला है कि जिसमें पीसी के थ्रू मीटिंग में गए हैं नाम, कई नामों पे अलग जिस प्रकार से नेताओं ने दिए हैं, कई सर्वे में, तो हर चीज का मिलान होके जो जीतने योग्य, जिस दिन आप लिस्ट आएगी देखेंगे कि इतनी अच्छी लिस्ट और सिर्फ जीतने वाले लोगों को टिकट दिया जाएगा, यह तय है।
सीएम पद का दावेदार आपकी तरफ से कौन है? कांतिलाल जी हैं या ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं या दिग्विजय सिंह जी हैं या कमलनाथ हैं या बाकी के अन्य
देखिए, सभी हमारे यहाँ बहुत कैपेबल लोग हैं, सभी लोगों की कैपेबिलिटी पर कांग्रेस पार्टी एक संवैधानिक उस ढांचे पे विश्वास रखती है। हमारा जो एक देश का ढांचा है, उस संवैधानिक ढांचा हम लोगों ने लोकतांत्रिक तरीके से, हमारे यहाँ प्रेसिडेंशियल प्रणाली नहीं है। जो जिस प्रकार से अमेरिका में प्रेसिडेंशियल प्रणाली है कि वहाँ प्रत्याशी के ऊपर चयन होता है, हमारे यहाँ लोकतांत्रिक और संवैधानिक प्रणाली है, जिसमें जो हमारी चुने हुए सदस्य रहते हैं वो हमेशा अपने नेता को, सदन के नेता को चुनते हैं। तो कांग्रेस पार्टी संसदीय प्रणाली में और लोकतांत्रिक प्रणाली में विश्वास रखती है और कांग्रेस में हमेशा ये रीति नीति रही है कि जो संसदीय प्रणाली से जो विधायक चुन के आए वो अपने नेता को चुने और वो उसी प्रकार से उसमें चुना जाएगा। आपने कर्नाटक में भी अभी ये देखा होगा कि पूरी तरीके से वहां पे उसी के माध्यम से चुना गया। तो ये एक संवैधानिक प्रक्रिया है और हम अपने संविधान को ठोस पहचाना कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती, क्योंकि कांग्रेस अगर ये हम लोग चाहते हैं तो प्रेसिडेंशियल प्रणाली अपना ले।
आपने बात की लोकतंत्र की, आपकी पार्टी में कितना लोकतंत्र है? कि परिवारवाद तो नहीं है कि हर नेता अपने पुत्र को टिकट दिलाना चाहता है?
देखिए, हमारे यहाँ इतना बढ़िया लोकतंत्र है, जैसे यूथ कांग्रेस में भी आपने देखा होगा।
नहीं, मतलब ये लोकतंत्र हुआ कि कांतिलाल जी कहें कि मेरे बेटे को दे दो, कमलनाथ जी कहें मेरे बेटे को दे दो,
देखिए, जिसमें जो काबिलियत होगी, जो काबिल व्यक्ति है उसको टिकट मिलेगी।
तो ये परिवारवाद है कि लोकतंत्र?
अगर किसी नहीं, देखिए, एक चीज स्थितियां हैं देश में, जो भी कैपेबल होगा कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर वही बन पाता है जिसने डिग्री ली हो। अगर कोई डॉक्टर का बेटा है वो डॉक्टरी की डिग्री नहीं ली है, उसने एमबीबीएस नहीं करा, तो वो डॉक्टर बनने लायक नहीं होता।
पर तिकड़मबाजी भी तो होती है, जैसे यहाँ मध्य प्रदेश में एक बड़ा घोटाला सामने आ गया, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर ही बनेगा।
पर जिस नहीं, ये यहाँ पे मध्य प्रदेश में वो तो एक बड़ा भयानक हिस्सा हुआ है, जिस प्रकार से इन लोगों ने स्थितियां करी हैं, जिस प्रकार से यहाँ पे पूरे मध्य प्रदेश में इतना बड़ा व्यापम का घोटाला हुआ है, सत्तर लाख लोग जिस प्रकार से प्रभावित हुए हैं, बड़ा दुखद पहलू है। ये मध्य प्रदेश में धांधलियां जिस प्रकार से नहीं, पार्टी
नहीं, यहाँ पार्टी की बात मैं कर रहा हूँ कि जब आपने कहा कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर, तो यहाँ गलत ढंग से बन गया। ऐसे कहीं आपके यहाँ तो नहीं कि नेता का बेटा नेता,
नहीं नहीं, यहाँ पे जितने भी हमारे नेता पुत्र हैं जिसमें काबिलियत है वो पूरी मजबूती के साथ काम कर रहा है, और जिसमें नहीं है, जिसमें कम जीतने, सिर्फ जीतने वाला युवा को टिकट मिलेगी।
मतलब वो टिकट लेके रहेगा मजबूती के साथ। नहीं, जीतेगा तो है ही, क्योंकि उसके पिताजी अगर मान लीजिए
देखिए, अगर वो जीतने योग्य है और जीतने वाला है तो फिर तो उसको टिकट मिलने का हक है।
नहीं, तो फिर आप जैसे लोग कब आगे आएँगे?
नहीं, देखिए, हम लोग भी आगे, हम लोग भी, मैं भी एक संवैधानिक पद का मैं अध्यक्ष बना हूँ, यूथ कांग्रेस में लोकतांत्रिक तरीके से चुन के आया हूँ। आज तक के इतिहास में आपने हिंदुस्तान में देखा होगा कि कहीं भी इतना अच्छे लोकतांत्रिक प्रणाली से कि मैं एक गांव का व्यक्ति हूँ, एक किसान परिवार का व्यक्ति उठ के इस पद तक पहुंचा हूँ, तो ऐसा कहीं भी नहीं होता है कि डायरेक्ट लोकतांत्रिक, इसमें बड़े नेताओं का पुत्र हो उसको भी ये चुनाव लड़ना पड़ता है, भले ही कोई छोटा गाँव का व्यक्ति उसको भी, जिसमें काबिलियत होगी।
नहीं, यहाँ मैं टिकट की बात कर रहा हूँ कि मान लीजिए नहीं, आपके जो मान लीजिए युवा कांग्रेस से ही कई कार्यकर्ता हैं जो चाहते हैं कि वो उनको विधानसभा का टिकट मिले, पर अगर ये नेता पुत्र सामने आ जाएंगे तो ये तो परिवारवाद हो गया।
नहीं, टिकट में भी यही है, जीतना, अगर जीतने योग्य युवा है मिलेगा तय तौर पर। नहीं, परिवारवाद, देखिए ये स्थितियां हैं कि जो भी जीतने वाला होगा, अगर हमारा आम कार्यकर्ता, बूथ का कार्यकर्ता भी अगर जीतने वाला है तो उसको टिकट दिया जाएगा। ये कई जगहों पे हुआ है। हमारे यहाँ पे अभी पिछले जो चुनाव हुए थे कर्नाटक में, वहाँ पे बूथ के अध्यक्ष तक को टिकट दिया गया था। ये कोई जरूरी नहीं कि यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष को टिकट मिलेगा या विधानसभा अध्यक्ष को या लोकसभा अध्यक्ष, जो भी जीतने वाला युवा होगा उस व्यक्ति को यहाँ पे टिकट दिया जाए। अगर उसमें नेता पुत्र भी विनिंग है तो winning is the only criteria, बस।
अब ये बताइए कि अगर मान लीजिए टिकट वितरण हो गया और उसके बाद जैसा कि कांग्रेस में होता है या बीजेपी में भी होने लगा है, जिसको कहें जो एक बंधी हुई मुट्ठी रहती है वो मुक्के में तन जाती है और फिर उसके बाद आपसी द्वंद्व शुरू हो जाता है, इससे आप कैसे निपटेंगे?
देखिए कांग्रेस पार्टी देखिए कांग्रेस पार्टी में सब चीजें खत्म हो चुकी है। आज की तारीख में जिस प्रकार का अनुशासन कांग्रेस पार्टी में अभी आप देख रहे होंगे, टिकट वितरण से पहले ही भारतीय जनता पार्टी में जिस प्रकार के उनके कार्यालय के बाहर पर्चे फेंके जा रहे हैं, मतलब हराने की सीधे सीधे धमकियां दी जा रही है, दूसरे लड़ाइयां लड़ी जा रही है, एक दूसरे के मारा कूटी तक हो चुकी है, जबकि अभी वहां टिकट वितरण ही नहीं हुआ है, वहां पे पुतले जलाए जा रहे हैं। जिस प्रकार की भयानक स्थिति है कांग्रेस में कहीं कुछ भी नहीं होगा।
आपके यहाँ नहीं होगा ये?
और बिल्कुल मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि कुछ भी इस तरह की स्थितियां कांग्रेस में नहीं बनेगी, बिल्कुल नहीं।
नहीं, आपके यहाँ नहीं होगा, विश्वास दिलाते हैं, पंजा घूसे में परिवर्तित नहीं होगा।
पंजा पंजा ही रहेगा और सीधी तरीके से मोहर कांग्रेस के पंजे पे लगेगी।
या एक बात और भी उठ रही है कि कंपैरिजन हो रहा है, शासन किस तरीके से चलाया जाता है। बीजेपी ये दावा कर रही कि सुशासन वही दे सकते हैं, कांग्रेस नहीं दे पाती है सुशासन। राष्ट्रीय स्तर के जितने मुद्दे हैं कि पड़ोसी मुल्क जो हैं वो आंखें दिखा रहे हैं, हमारे जो सीमा पर तैनात सैनिक हैं उनको तमाम तरीके से प्रताड़नाएं दी जा रही हैं, इसके बाद भी एक ढुलमुल जो रवैया है वो आपको कहाँ तक उचित लगता है?
देखिए, कहीं कोई ढुलमुल रवैये की बात नहीं है और प्रशासन चलाना किसको कितना आता है ये आपको देखना पड़ेगा।
राष्ट्रीय स्तर की बात अभी हम कर रहे हैं कि आप उस पर कितना खरे उतरते हैं।
देखिए, राष्ट्रीय स्तर के ऊपर भी जो नीतियां चल रही पूरे अच्छे तरीके से चल रही, कहाँ पे कहीं कोई थोड़ा बहुत वायलेंस, देखिए ये एक हमारा हमेशा से चलता आया है, पर कांग्रेस पार्टी ने जितने अच्छे स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय उसको संभाला है, संभाला है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे चीजों को संभाला है, वो बहुत मजबूती।
कैबिनेट एक बिल को पास कर देती है और उसके बाद आपके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष राहुल गांधी जी ये कहते हैं कि उस बिल को नॉनसेंस बताते हुए वो बोलते हैं इसको फाड़ के रद्दी की टोकरी में डाल देना चाहिए।
सीधी तरह इतना अच्छा निर्णय लेने की क्षमता आज उस नेतृत्व में है कि आप देखिए कि दागी लोगों को जो पास करने का बिल था, वही सही बात है, उसको उसमें कहीं भी उन्होंने इस चीज को यूथ कांग्रेस में पहले आज से चार साल पहले लागू कर दिया था कि कोई भी दागी व्यक्ति यहाँ पे यूथ कांग्रेस में चुनाव नहीं लड़ पाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने उस बात पे मोहर लगाई तो वो मजबूती के साथ उन्होंने वो बात रखी और उसको पारित होने से पहले उसको खत्म करा। इतना बड़ा निर्णय लेने की क्षमता आज की तारीख में कांग्रेस पार्टी में है और सही में जहां जो चीज गलत होगी, देखिए निर्णय होने से पहले उस पर चार बार विचार भी किया जाता है, चीजें सोची जाती है और उसके बाद निर्णय लेने की जो क्षमता, तो इतना बड़ा निर्णय लेने की, तो ये तो सभी लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए कि दागी बिल को लाने से बचा दिया और कई प्रकार के दागियों से इस राजनीति को हवाले से छुड़वाने की कोशिश कर।
मध्य प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं हो पाता कि जब केंद्र में यहाँ से इतने सांसद बढ़ा के भेजे, चार से आपकी संख्या बारह कर दी जनता ने, उसके बाद भी विकास के मामले में यह है कि बीजेपी ये आरोप लगा रही है कि साहब जो एनएच है, नेशनल हाईवेज हैं, जो सड़कें, वो पूरी खराब पड़ी हुई हैं।
एनएच का जो मामला है, एनएच के लिए जितना भी इस देश में एक संघ, संघीय व्यवस्था है जिसमें केंद्र सरकार पैसा देती है और राज्य सरकारों को उनको बनाना होता है।
नहीं, एनएच तो उन्हीं की एजेंसी इंप्लीमेंट करती है।
नहीं, एनएच यहाँ पे जिस प्रकार का पैसा दिया गया उसको उपयोग ही नहीं करा जा रहा है। यहाँ पे पहले जब एनडीए शासन की बात देखेंगे तो जितना पैसा एनडीए के शासनकाल में मिला करता था उससे छह से सात गुना ज्यादा पैसा मिला करता है।
नहीं, यहाँ सड़कों की बात उठ रही है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं वो तक मरम्मत नहीं करवा पा रही है केंद्र सरकार।
देखिए, नहीं मरम्मत करने की, जैसे दतिया और उस रोड की जो बात है, आज पूरे प्रदेश में मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे ठेकेदारों के साथ जिस प्रकार की स्थितियां हो रही है, उनको जिस प्रकार से लूटने की कोशिश करी जा रही है कि मध्य प्रदेश में कोई भी व्यक्ति काम करना नहीं चाहता है।
नहीं, दतिया नहीं, पूरे प्रदेश की बात कर रहे हैं।
आज मध्य प्रदेश में जिस प्रकार की भयानक स्थितियां हैं, यहाँ पे एक कंपनी है जिसको सारे ठेके चाहिए और सारी चीजें चाहिए कब्जे। अगर कोई कंपनियां बाहर से काम करने आती है तो उनको ना तो यहाँ पे काम करने।
महंगाई कितना बड़ा मुद्दा है आपके साथ?
देखिए, महंगाई एक अपने आप में मुद्दा है, पर महंगाई में जितने दोषी मध्य प्रदेश सरकार ने भी यहाँ पे कर रखा है, जिस प्रकार से कालाबाजारी मध्य प्रदेश में हो रखी है, जिस प्रकार से टैक्सों को इतना बड़ा बड़ा रखा है कि आज वेट टैक्स गैस के ऊपर जितना लग रहा है, एंट्री टैक्स जितना लग रहा है, जितना पेट्रोल के ऊपर लग रहा है, जितना डीजल के ऊपर लग रहा है, कहीं ना कहीं प्याज जितने ज़्यादा से ज़्यादा इन्होंने गोडाउनों में भर के रखे हुए हैं। जिस प्रकार से पीडीएस का गेहूं गोडाउनों का इन्होंने बेचा है, हर जगह जो काला बाजारी की चीज़ें चल रही है। आज मध्य प्रदेश जब कांग्रेस की सरकार यहाँ पे थी तब बीस हजार करोड़ का कर्जा था, आज वो कर्जा नब्बे हजार करोड़ से ऊपर पहुंच चुका है। उस समय जब एनडीए के शासनकाल में जो पैसा मिला करता था उससे छह से सात गुना ज्यादा पैसा मिल रहा है। फिर भी मध्य प्रदेश की जिस प्रकार की भयानक स्थितियां हैं, जिन मुद्दों के ऊपर ये आए थे, इनने बात करी थी पचास हजार कर्ज के माफी की बात करी थी, एक रुपए का कर्ज इन्होंने मध्य प्रदेश में माफ नहीं किया। युवाओं को रोजगार की बात करी थी कि एक लाख से ज्यादा रोजगार युवाओं को मध्य प्रदेश में मिलेंगे। मध्य प्रदेश के युवाओं की इतनी बुरी सोच हो चुकी है कि आज उनको ये सोचना पड़ता है कि किसी व्यक्ति ने इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेता है तो उसकी साथ ये स्थिति रहती है, उसको ये दिमाग में रहता है मेरे को हैदराबाद जाके जॉब करना है कि पुणे में जाके जॉब करना है कि बेंगलोर में करना है कि मुंबई में करना है कि दिल्ली में करना है। आज उसकी सोच ही खत्म हो चुकी है कि युवाओं को यहाँ पे रोजगार मिलेगा।
केंद्र में तो चूंकि आपकी सरकार है तो मध्य प्रदेश के लिए ऐसा क्या कर दिया है जो आप जनता के बीच जाएं तो कहें कि साहब हमने ये किया है।
देखिए, केंद्र की जितनी योजनाएं, खाद्य की, आपकी खाद्य सुरक्षा का इतना बड़ा मामला, मनरेगा के माध्यम से हिंदुस्तान में सबसे बड़ी रोजगार योजना को दी।
पढ़ा लिखा युवा कैसे मनरेगा में काम करेगा?
नहीं, पढ़े लिखे युवाओं के लिए रोजगार की जो व्यवस्था देश में करी है, पूरे हिंदुस्तान में व्यवस्थाएं चल रही हैं। केंद्र सरकार जब कांग्रेस की सरकार थी कि सत्ता का विकेंद्रीकरण करने में विश्वास रखती थी। जैसे त्रिस्तरीय पंचायती जो था कि गांव के सरपंच को ये पावर दी थी कि उससे एक शिक्षक को चुन, चुनने की पात्रता थी, वो शिक्षक बनाता था, वो गांव के लड़के को गांव में नौकरी मिला करती थी। आज पूरी तरीके से उनके पावर छीन लिए गए। व्यापम के माध्यम से जितनी नियुक्तियां यहाँ पे होनी चाहिए थी, जितना पैसा नियुक्तियों के लिए दिया गया, जितने रोजगार संसाधन, इन्होंने इतना बड़ा व्यापम का घोटाला करा कि उन पंचायतों से अधिकार छीन के जो व्यापम को दे दिए, और आज तक के इतिहास में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा घोटाले के रूप में व्यापम का घोटाला हुआ। पीएमटी के माध्यम से इतना बड़ा फर्जीवाड़ा घोटाला हुआ। तो आप ये देख रहे हैं कि किस प्रकार की स्थितियां मध्य प्रदेश में बद से बदतर होती जा रही है। आज रोजगार की जो योजना, मध्य इंदौर जैसा शहर जिसे कभी मिनी मुंबई कहा जाता था, जिसे पहले हम लोग टेक्सटाइल के मामले में इंदौर कितना बड़ा क्षेत्र हुआ करता था, मालवा का जो रीजन हुआ करता था, जिसे पहले उसे बाहर के देशों से जोड़ा जाता था, आज जितने उद्योग धंधे पूरी तरीके से बंद हो गए। इतनी बड़ी बड़ी इन्वेस्टर मीटें इन्होंने लोगों को रोजगार दिलाने के नाम पे कर,
इंदौर की आपने बात की, ऐसे कितने विधायक हैं जिनकी और सीढ़ियां आना है? अभी ये, अभी तो एक ही की सीढ़ी आई है आपके यहाँ।
वो सीडी पूरी तरीके से गलत है, ये पूरी प्रूफ हो चुका है, कहीं कोई बात नहीं। जो सीडियां हैं तो यहाँ पे इनके मंत्रियों की आती है, यहाँ पे इनके विधायकों के आती है। ये मध्य प्रदेश में इनके कितने विधायक मंत्री राघव जी जैसे हैं, ये तो आपको यहाँ पे इनके पार्टी वाले जाने, क्योंकि इनकी पार्टी में तो ये परिषद चल चुका है और ये पूरी तरीके से इतनी बुरी स्थिति में है कि आज बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि इन विधायकों की और इनके भारतीय जनता पार्टी के लोगों की तय तौर पर आएगी।
तो ये सीडी आपके यहाँ से बन रही है कि कौन बना रहा है?
नहीं, ये तो देखिए इनके कार्यकर्ता ही आज की तारीख में इतने अनुशासित हो अनुशासितहीन हो चुके हैं कि वो खुद ही अपने आप अपने लोगों को हटाने के लिए और करने के लिए और पूरी ताकत से लगे हुए हैं, कहीं उसमें कांग्रेस को करने की ज़रूरत नहीं है।
आपके लोग नहीं बना रहे सीडी?
नहीं, हमारे लोगों की कहीं कोई स्थिति
तो आपके यहाँ तो कांग्रेस के विधायक पटेल जी ने कहा है कि उनकी सीडी तो
वो एक नकली सीडी बनी हुई है, कहीं भी आप उसमें जाएंगे तो जो फॉरेंसिक जांच आ चुकी है उसके ऊपर कहीं भी कोई उसमें सच्चाई वाली बात नहीं है।
कांग्रेस चरित्र की बात करती है कि हम लोग एक अच्छी व्यवस्था दे रहे हैं, अपराध से जो जुड़े हुए लोग हैं उनको हम हटा रहे हैं धीरे धीरे करके, परंतु देखने में ये भी आ रहा है कि जहां वोट की बात होती है तो वहां इन सब चीज़ों पर कंप्रोमाइज़ हो जाता है।
कहाँ आप देख रहे हैं, आप पूरी तरीके से कांग्रेस पार्टी ने, राहुल जी ने जो नेतृत्व संभाला, सीधी स्थितियां, वहां पे कोई भी आपराधिक दृश्य के व्यक्ति को आप अगले पांच साल में देखेंगे कि पूरी तरीके से आपराधिक परिदृश्य के लोगों को गायब कर दिया जाएगा राजनीति से कांग्रेस की, और नए लोगों को और अच्छे लोगों को, जो अच्छे लोग जुड़ सकते हैं उनको जोड़ने की पूरी तरीके से कोशिश करी जा रही है। और उन लोगों को मैं यहाँ आपके माध्यम से भी बुलाना चाहूंगा कि कांग्रेस से जुड़ें और स्वच्छ रूप से स्वच्छ राजनीति करें और इस देश के और प्रदेश के विकास में अपना कार्य करें।
अगर हम प्रदेश कांग्रेस की बात कर लें तो अब यहाँ जिस तरीके के फेरबदल हो रहे हैं, चुनाव बिल्कुल सिर पर आ गया है, तिथियां घोषित हो गई हैं और डेली कार्यभार बदले जा रहे हैं कि आज ये नहीं ये देखेगा, ये नहीं ये देखेगा। आपको लगता है कि संगठन में ऐसा होना चाहिए?
देखिए, कई चीज़ों पर संगठन में जब जिसकी ज़रूरत लगती है, आज चुनावी दौर आ चुका है, चुनावी समर आ चुका है, तो जो लोग हमारे चुनाव को नहीं लड़ रहे हैं, जो लोग उसमें काम करने में इच्छुक हैं, जो लोग जिस काम को बेहतर ढंग से कर सकते हैं, क्योंकि अब चुनाव के समय की रणनीति एक अलग होती है और चुनाव के पहले की रणनीति अलग होती है, तो उस रणनीति के हिसाब से अलग अलग समय के हिसाब से अलग अलग लोगों को जवाबदारियां देने का काम, तो ये तो एक परिवर्तन और प्रकृति का नियम है, तो उस हिसाब से परिवर्तन करा जाए, परिवर्तन के दौर निकाले जा रहे हैं।
तो ये थे कुणाल चौधरी जी। अगली बार Cross Fire में किसी नई शख्सियत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।